Hello friends, how are you. स्वागत है आपका हमारे YouTube channel New Indian Era पर। मैं हूं प्रशांत। तो आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूं part seven chemical reaction and equation का। तो सब्सक्राइब कर दीजिए हमारे YouTube channel New Indian Era को और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं।
तो चलिए फ्रेंड्स हम आगे बढ़ते हैं। हम लोग इसके पहले इसके जो पहले वाला पार्ट था, ये हमारा जो पार्ट आ, आ, जो चैप्टर है चैप्टर नंबर फोर है, इसके पहले वाला जो पार्ट था उसमें हम लोगों ने क्या देखा था कि सबसे पहले बैलेंसिंग इक्वेशन, फिर उसके बाद हम लोगों ने देखा था कि टाइप ऑफ chemical reactions और केमिकल इक्वेशंस। तो जो टाइप्स ऑफ chemical reactions थे उसमें चार पार्ट्स हम लोग ने पढ़े थे। कितने पार्ट्स पढ़े थे हम लोग ने? Four parts. Four parts में कौन कौन से, सबसे फर्स्ट वन कौन सा था? Combination reaction. सेकेंड वन कौन सा था? डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन या फिर जो डिस्प्लेसमेंट, यस। फिर थर्ड वाला कौन सा था? डबल डिस्प्लेसमेंट था। फिर जो आ, जो इसके बाद फोर्थ वाला था, तो फोर्थ वन कौन सा था? डीकम्पोजिशन रिएक्शन, या फिर ये सेकेंड वाला, कोई भी। इतने हम लोगों ने चार टाइप्स जो हमारे रिएक्शंस थे केमिकल रिएक्शंस, इसके हम लोगों ने इन चार टाइप्स को पढ़ा था। ओके, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट थे और इनको बेसिक कंसेप्ट के साथ मैंने आयंस को जो कंपोजिशन या फिर डीकम्पोजिशन और फिर जो डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन था, इसमें जो आयंस का एक्सचेंज होता है वो कैसे मैंने फटाक से एकदम शॉर्ट में बताया था। ओके, तो अगर जिसको भी ना समझा हो तो ये वो जाके वहाँ से इसके पहले वाली वीडियो को देख सकता है। और कैसे देखेंगे फ्रेंड्स, तो नीचे New Indian era लिखा है, उसके बगल में सब्सक्राइब लिखा होगा, वहां पर आप लोग क्लिक कर दीजिए और New Indian era पर क्लिक कीजिए और क्लिक करके प्लेलिस्ट में जाइए। प्लेलिस्ट में जाके Science पार्ट वन जहां पर लिखा है वहां पे क्लिक करके सारी वीडियोस को आप लोग देख लीजिए। उसमें जो भी आप लोग को पार्ट चाहिए, जो भी चैप्टर चाहिए, आप लोग रेफर कर सकते हैं। ओके, तो चलते हैं हम लोग अपने अगले पार्ट के लिए। मैंने रिवाइज भी करा दिया कि इसके पहले हम लोग ने क्या पढ़ा था। तो रिविजन के बाद हम लोग देखते हैं अब अब अच्छा सा अपना पार्ट। तो सबसे पहले हम लोग क्या देखने वाले हैं? Endothermic and exothermic processes and reactions. सबसे पहले क्या देखेंगे? Endothermic and exothermic processes and reactions. सबसे पहले हम लोग समझते हैं थर्मिक। इस थर्मिक वर्ड का मीनिंग क्या होता है? अच्छा, तुम लोग को पता ही होगा कि जो थर्मल थर्मल इस वर्ड का मीनिंग होता है फायर या फिर आग, पावर, एनर्जी, जो भी जो भी समझना है आप लोग समझिए, फायर मेनली। ओके, now तो देखते हैं उसी थर्मल वर्ड से थर्मिक यह एक वर्ड बना है। कौन सा वर्ड? थर्मिक, जो वहां पे लिखा है एंडोथर्मिक में, तो कौन सा वर्ड है वो? थर्मिक। तो ये जो थर्मिक वर्ड है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड है। इसका मतलब फायर होता है या फिर हीट होता है। ओके, तो देखो अब यहाँ पे दूसरा पहला वाला क्या लिखा है? इंडो। इस इंडो का मतलब होता है टेकिंग इनसाइड।
यानी कि इंडोथर्मिक, यानी कि जो थर्मिक है फायर, फायर को अंदर की तरफ लेना, यानी कि टेकिंग इनसाइड that जो फायर है तो उस फायर को इनसाइड लेना। Then exothermic, तो एक्सोथर्मिक का मीनिंग क्या होता है, exo, exo means exit, exit यानी कि गोइंग आउटसाइड, यानी कि heat is going to the outside from any part. Okay, मतलब कोई भी एक प्लेस है या पार्ट है तो उस पार्ट या फिर प्लेस से दूसरे पार्ट या फिर दूसरे प्लेस में आउटसाइड जाना, उसको एक्सोथर्मिक। तो थर्मिक यानी कि हीट या फिर एनर्जी, तो उस हीट या एनर्जी का बाहर की तरफ जाना। एंडोथर्मिक मतलब उस ही थर्मिक मीन्स हीट या एनर्जी, उस हीट या एनर्जी का अंदर की तरफ आना। तो ऐसे प्रोसेसेस को हम लोग पढ़ने वाले हैं। सिंपल सा सब कुछ तो आप लोगों ने यहीं पर समझ लिया। अब हम लोग अच्छे से सिर्फ डेफिनेशंस और Examples देखेंगे और थोड़े बहुत बेसिक कंसेप्ट। ओके, अच्छा अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले देखते हैं heat is absorbed and given away in various processes and reactions. Accordingly processes and reactions are classified into endothermic and exothermic. हम लोगों को पता है कि जो बहुत सारे रिएक्शंस होते हैं, बहुत सारे रिएक्शंस हैं, उसमें हीट होती है जो वो अंदर या फिर बाहर की तरफ ली या फिर दी जाती है, प्रोवाइड की जाती है या फिर टेक ली, मतलब टेक की जाती है, यानी कि ली जाती है इनसाइड। ओके, तो ऐसे में इंडोथर्मिक और एक्सोथर्मिक इन दो टाइप्स में chemical equation या फिर रिएक्शंस है, जो प्रोसेसेस है, इनको डिवाइड किया गया है। ओके, तो एंडोथर्मिक और एक्सोथर्मिक, तो इन प्रोसेसेस के बारे में हम लोग समझते हैं। Heat from outside it absorb during some physical changes. अब फिजिकल चेंजेस और केमिकल चेंजेस ये सबसे फर्स्ट वाले पार्ट में आप लोगों ने पढ़ा है, मैंने बताया है, जाके आप लोग रेफर कर लीजिए। ओके, तो फिजिकल चेंजेस और केमिकल चेंजेस समझ जाएंगे। Heat from outside is absorbed during some physical changes, for example melting of ice, dissolution of potassium nitrate in water, therefore these are the endothermic processes. सबसे पहले क्या देखिए, जो फिजिकल चेंजेस होते हैं जैसे कि मेल्टिंग ऑफ आइस, जो आइस है फिजिकल चेंजेस यानी कि जो फिजिकली अमाउंट होता है ना किसी भी मॉलिक्यूल्स का या फिर किसी भी कंपाउंड का जो अमाउंट, वो वैसा ही रहेगा, चाहे भले भी आप लोग उसको किसी भी स्टेट में चेंज कर दो, चाहे सॉलिड से लिक्विड कर दो, गैसियस कर दो, लेकिन उतना ही अमाउंट ऑफ मॉलिक्यूल्स उसमें प्रेजेंट रहने वाले हैं। अब आइस को मेल्ट करोगे तो उतना ही वाटर आएगा, फिर उसी वाटर को लेके आप लोग फिर से आइस में कन्वर्ट करोगे तो उतना ही आइस फॉर्म होने वाला है। तो ऐसे वाले को फिजिकल, ऐसे चेंज को क्या बोलते हैं, फिजिकल चेंज बोलते हैं। समझ गया फिजिकल चेंज क्या है? इस फिजिकल चेंज में जो हीट होती है वो आउटसाइड की तरफ एब्जॉर्ब होती है। हीट फ्रॉम आउटसाइड, देखो यहाँ पे लिखा है फ्रॉम आउटसाइड, बाहर से इनसाइड यानी कि अंदर की तरफ हीट एब्जॉर्ब होती है।
यानी कि इनसाइड हीट ली जाती है। तो ऐसे प्रोसेस को एंडोथर्मिक प्रोसेस बोलते हैं। कौन सा प्रोसेस? एंडोथर्मिक प्रोसेस बोलते हैं। एंडोथर्मिक प्रोसेस समझ गया क्या होता है? चलो अब अगले पार्ट में हम लोग बढ़ते हैं। On the other hand heat is given away during some physical changes. अब कुछ ऐसे फिजिकल चेंजेस होते हैं जिसमें हीट जो होती है वो बाहर की तरफ मतलब आउटसाइड अपने अंदर से फेंकी जाती है। For example formation of ice from water. देखो जब हम लोग आइस को मेल्ट कर रहे थे, अच्छा जो बर्फ है आइस है उसको मेल्ट करना है तो उसको हीट देना पड़ेगा, यानी कि जो आइस है वो हीट अपने अंदर एब्जॉर्ब कर रहा है। जो भी हमारा समझ लो आइस है तो अगर इसको मेल्ट करना है तो इसको हीट प्रोवाइड करनी पड़ेगी, हीट इसको प्रोवाइड करनी पड़ेगी। हम लोगों ने इसको हीट प्रोवाइड की तो ये किस में कन्वर्ट हो गया, वाटर में कन्वर्ट हो गया, वाटर में कन्वर्ट हो गया। इतना पता चला कब, जब ये हीट क्या किया, एब्जॉर्ब किया, तब तब ये वाटर में कन्वर्ट हो गया। ये समझा, यानी कि हीट एब्जॉर्ब किया यानी कि एंडोथर्मिक रिएक्शन। चलो अब एक्सोथर्मिक रिएक्शन समझते हैं। एक्सोथर्मिक यानी कि समझ लो कि जो हीट होती है वो बाहर की तरफ फेंकना, समझ लो यानी कि ये अभी तुम्हारे पास ये एक वाटर है, वाटर है, इस वाटर को कन्वर्ट करना है आइस में, तो यहाँ से जो भी इसके पास हीट है इस हीट को मैं बाहर निकाल दूंगा। जब हीट को मैं आउटसाइड यानी कि बाहर निकाल दूंगा तो क्या हो जाएगा, जो भी ये आइस में कन्वर्ट हो जाएगा, यानी कि इसको कूल करूंगा, कूल करूंगा यानी कि इसमें से हीट जो है उसे बाहर निकाल लूंगा। उस हीट एनर्जी को मैं बाहर जब निकाल लूंगा तो ये आइस में कन्वर्ट हो जाएगा। तो यानी कि ये क्या हो गया, हीट है जो वो अवे जा रहा है, इस वाटर से दूर जा रहा है, यानी कि आउटसाइड जा रहा है, आउटसाइड जा रहा है यानी कि क्या कर रहा है, हीट को छोड़ रहा है, एक्सोथर्मिक रिएक्शन हो रहा है। तो ऐसे प्रोसेसेस को क्या बोलते हैं, एक्सोथर्मिक प्रोसेस। समझ गया एक्सोथर्मिक प्रोसेस क्या होता है? तो ये एकदम बेसिक कंसेप्ट था, सिंपल सी बात है। इंडोथर्मिक जो रिएक्शंस होते हैं या फिर प्रोसेसेस होते हैं, उन प्रोसेसों में वो ऐसे प्रोसेस में जो हीट होती है वो इनसाइड ली जाती है और आउटसाइड एक्सोथर्मिक प्रोसेस में दी जाती है। समझ गया? तो ये आप लोग समझ गया। जब कभी भी आप लोग के पास आइस होगा तो वो हीट एब्जॉर्ब करेगा और वाटर में मेल्ट हो जाएगा, यानी कि एंडोथर्मिक रिएक्शन। और फिर जब हम लोग उस वाटर मॉलिक्यूल को यानी कि वाटर को फ्रिज में रखेंगे तो जो सारी हीट है उसके अंदर से बाहर निकल जाएगी और वो कोल्ड हो जाएगा। कोल्ड यानी कि हीट में हीट उसकी बाहर निकल जाएगी तो वो आइस में कन्वर्ट हो जाएगा। और जब वो आइस में कन्वर्ट हो जाएगा तो वो एक्सोथर्मिक ऐसा रिएक्शन एक्सोथर्मिक प्रोसेस होता है। तो समझ गया आप लोग को इंडोथर्मिक और एक्सोथर्मिक ये दोनों प्रोसेस बहुत ही इंपॉर्टेंट थे, तो ये अच्छे से आप लोग को समझ गए। अब देखते हैं थोड़े बहुत इसके जो Examples वाले पार्ट हैं। ओके, तो देख लेते हैं, सबसे पहले यहाँ पे आ जाइए, जो इसके एग्जाम्पल वाले पार्ट है बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत ही इंपॉर्टेंट प्ले रोल करते हैं, आप लोग को इसके बारे में पता होना चाहिए। ओके, एंडोथर्मिक और एक्सोथर्मिक रिएक्शंस के बारे में। बाकी सब तो जो भी है प्रैक्टिकल्स का लिए दिया हुआ है, तो प्रैक्टिकल्स के लिए आप लोग वहाँ पे देख सकते हैं, कुछ नहीं, वो सिर्फ ऐसे ही है, ट्राई this ऐसा करके दिया हुआ है, ये करो वो करो। मेन पार्ट जो conceptual part है वो conceptual part आप लोग को अच्छे से आना चाहिए। अगर आप लोगों को conceptual part अगर आ गया तो आप लोग को सब कुछ समझ गया। ओके, देखते हैं एंडोथर्मिक एंड एक्सोथर्मिक रिएक्शन। तो ये जो एंडोथर्मिक है और एक्सोथर्मिक रिएक्शंस होता है ये क्या होता है आप लोग को पता चल गया है। इसके एग्जाम्पल देखते हैं हम लोग। सबसे फर्स्ट वाले एग्जाम्पल में देख लो, यहाँ पे जो फर्स्ट वाला एग्जाम्पल है इसमें से जो फर्स्ट वाला है, फर्स्ट वाले में calcium carbonate C A C O three, calcium carbonate जो है वो क्या कर रहा है, वो हीट को एब्जॉर्ब कर रहा है। क्या कर रहा है, हीट एब्जॉर्ब कर रहा है। हीट एब्जॉर्ब करके क्या फॉर्म किया प्रोडक्ट में, कैल्शियम ऑक्साइड और जो यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड, यानी कार्बन डाइऑक्साइड, डाई यानी कि two, di D I D I di di means two, carbon जो कैल्शियम ऑक्साइड यानी कि कैल्शियम ऑक्साइड सिंपल सा सिंगल ऑक्साइड यानी कि ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल और कैल्शियम बना के कैल्शियम ऑक्साइड, और यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड जो कि गैसियस है। ओके, तो ये क्या फॉर्म किया है, कौन फॉर्म किया है, कैल्शियम कार्बोनेट, क्या करके, हीट को एब्जॉर्ब।
अब देखो हीट एब्जॉर्ब किया तो कौन सा रिएक्शन है हो गया हो गया ये, तो ये हो गया एंडोथर्मिक रिएक्शन, ये समझ गया। चलो
अगला अगला कौन सा है, यहाँ पे देखो थर्ड जो नेक्स्ट वाला है, तो ये सी ए ओ यानी कि कैल्शियम ऑक्साइड, क्या किया इसने, वाटर मॉलिक्यूल के साथ रिएक्शन किया, वाटर मॉलिक्यूल के साथ रिएक्शन किया यानी कि ये वाटर को, यानी कोल्ड थिंग्स, जो कोल्ड होता है वाटर कोल्ड होगा, कोल्ड वाटर को ये ले रहा है, जैसे फ्रिज में हम लोग वाटर को रखते हैं तो कोल्डनेस लेता है वो, तो हीट बाहर फेंकेगा, समझ गया आप लोगों को। तो ये कोल्डनेस अंदर ले रहा है, वाटर अंदर ले रहा है, तो क्या फॉर्म किया, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। देखो C A O H two calcium hydroxide ये फॉर्म किया, और हीट है जो ये एनर्जी, हीट एनर्जी थी, इसको बाहर इसने आउटसाइड अपने से अवे दूर फेंक दिया, दूर फेंक दिया यानी कि एक्सो, यानी कि थ्रो, मतलब मतलब बाहर निकाल दिया, एक्सोथर्मिक रिएक्शन कर दिया इसने। एक्सो मीन्स एग्जिट, बाहर, हीट एग्जिट हो गई, बाहर निकल गई हीट। तो जो थर्मिक थी यानी थर्मल था, वो थर्मिसिटी यानी कि जो थर्मल है उसकी आग है, फायर है, वो हीट है, वो बाहर निकल चुकी है, यानी कि ये एक्सोथर्मिक रिएक्शन है। एंडोथर्मिक रिएक्शन कौन सा था, जिसमें उसने हीट अंदर लिया था। तो ये दोनों जो भी यहाँ पे इक्वेशन है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग अच्छे से देख लीजिए।
यही था exothermic and endothermic reaction, that's it. इसमें और कुछ भी नहीं है, यही एकदम बेसिक कंसेप्ट है। आप लोग के लाइफ की एक एग्जांपल दे दूं, जब आप लोग कुछ भी खाते हो यानी खाना खाते हो, आप लोगों को एनर्जी मिलती है, एनर्जी मिलती है यानी कि आप लोग को हीट अंदर एब्जॉर्ब कर रहे होते हैं। जब आप हीट अंदर एब्जॉर्ब कर रहे होते हैं यानी कि आप लोग एंडोथर्मिक रिएक्शन कर रहे हैं। जब आप लोग कुछ वर्कआउट करते हैं, काम करते हैं, तो आप लोगों की हीट बाहर निकलती है, यानी वो एक्सोथर्मिक रिएक्शन है। ये सिंपल सा क्वेश्चन है, मतलब आंसर है या फिर एग्जाम्पल है, इसको आप लोग अच्छे से समझ सकते हैं। ओके, exothermic and endothermic आप लोग को समझ गया होगा। तो सब्सक्राइब कर दीजिए हमारे YouTube channel New Indian Era को और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा फ्रेंड्स। तो मैं बढ़ता हूँ आगे और अगले पार्ट में जल्दी ही अपलोड करूँगा, तब तक आप उसके लिए वेट कीजिए और शेयर जरूर कर दीजिए। इस जो भी वीडियो है हमारा, इसे शेयर जरूर आप लोग कर दीजिए। देखिए शेयर करने में आप लोग कंजूसी कर देते हैं, तो प्लीज़ शेयर कीजिए जिससे जिससे सबको फ़ायदा होगा। अब मैं भी और अच्छी अच्छी वीडियो अपलोड करूंगा और अच्छे अच्छे बेसिक कंसेप्ट के साथ, तो अगला पार्ट मैं जल्दी अपलोड करूंगा। तब तक के लिए बाय।